Press the bell icon on the YouTube app and never miss a
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप देखेंगे पाकिस्तान के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary, जिनको भारत में बहुत ही ज्यादा पसंद किया जाता है, और उनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी कश्मीर से युवा पत्रकार Faika Javed। और ये दोनों चर्चा करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में और खासकर हम सबके भव्य और प्रिय Ram Mandir के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और channel पे नए हैं तो channel को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
मिनिस्टर ज्ञान देते हैं। आपने देखा भी होगा उनकी स्पीच में उन्होंने कभी किसी का, उन्होंने कभी you know किसी टेरर एक्टिविटी के बारे में सोचा भी नहीं होगा, उन्होंने कभी भी कोई गलत शिक्षा नहीं दी होगी, उन्होंने हमेशा से ही जो बातें कही है वो हमारे लिए फायदेमंद साबित हो, हो, होगी और हुई भी है आने वाले समय में। प्राइम मिनिस्टर की एक एक स्पीच, because उनको लोग काफी ये बोलते थे अभी चाय वाला है क्या, मतलब उन्होंने अपनी स्पीच में भी ये बोला है कि लोग बोलते थे कि भारत को कैसे संभालेगा जो एक चाय बेचता था, लेकिन आप देखिए, आप आज प्राइम मिनिस्टर मोदी न सिर्फ भारत के लीडर है, वो पूरी दुनिया के लीडर बन चुके हैं। Just because he is a visionary person, उनकी आइडियोलॉजी डिफरेंट है और उसी आइडियोलॉजी के तहत अगर हम लोग चलते हैं तो you know what, Pakistan में एक चीज आम है कि हम मुस्लिम्स दो है। अभी पिछली बारी मैं इंटरव्यू कर रही थी तो वहां पे आप ही के एंकर थे, वो, वो भी बहुत अच्छे, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन एक चीज फिर भी है, उन्होंने बोला था कि अभी हम दो मुस्लिम्स के बीच एक हिंदू है, मतलब वो जल्दी से ही अपने आप को बाउंड कर देते हैं रिलीजन में, लेकिन we are not stuck at our religion. हमारे, मैं, मैं अपने आप को, मैं मुस्लिम तो हूँ, लेकिन मैं अपने आप को मुस्लिम भी समझती हूँ, सिख भी समझती हूँ, क्रिश्चियन भी समझती हूँ, ज्यू भी समझती हूँ, हर किसी, you know, हर किसी रिलीजन के साथ मैं मिलजुल कर, even I have a lot of friends जो हिंदूज है, सिख्स है, और जब जब उनके त्योहार होते हैं I am the one जो सेलिब्रेट करने जाते हैं उनके साथ मिल बांट के, और जब हमारी ईद होती है वो हमारे साथ है। That's called unity and that is the power of India and that is the quality of India जो आज पूरे वर्ल्ड में, पूरे संसार में भारत की वाहवाही की जाती है। It's because of unity, क्योंकि हमारे कुरान शरीफ में भी है, गीता में भी है, बाइबल में भी है, कहाँ पे ये लिखा है, किस रिलीजियस बुक में ये लिखा है कि एक दूसरे को एक दूसरे के साथ लड़वाओ और किसी के रिलीजन को गलत कहना, किसी की मंदिर तोड़ना, किसी की religious properties dis, you know, demolish करना, ये तो किसी मजहब में है ही नहीं। अगर आपका इन्फ्लुएंस ऐसा होना चाहिए कि आपके बिहेवियर से लोग बोले कि I wanted to join her religion, क्योंकि आपके वो इखलाक, आपका वो कैरेक्टर, आपकी वो शख्सियत डिसाइन कर, डिसाइड करती है कि आप कैसे इंसान हो और आप किस धर्म से बिलोंग करते हो। धर्म कोई बुरा नहीं होता, सोच लोगों की बुरी होती है।
किसी भी मजहब की बात करें, उनके जो बेसिक है, हर मजहब का बेसिक अमन है, हर मजहब में बेसिक यही बताया जाता है कि सच बोलो, झूठ ना बोलो, किसी को नुकसान ना पहुंचाओ। लेकिन अब हमारे पे डिपेंड करता है, चाहे मुस्लिम है या कोई भी मजहब से बिलोंग करता है, हमारे पे डिपेंड करता है कि हमने मजहब को अपने लोगों में कैसे बताना है। हमने ये बताना है कि हम में जज्बा बहुत ज्यादा है, पूरी दुनिया को काट देंगे, मार देंगे, या हमने ये बताना है कि भाई हमने पीस को प्रमोट करना है। हमें ये हमारे पे डिपेंड करता है। और आज शायद मेरी बातें या मतलब कुछ लोगों को इस तरीके से बुरी लगे, लेकिन आज अगर एक सवाल मैं करता हूं पाकिस्तान से देखने वालों को, मैं अपने भाइयों को, अपनी बहनों को, या पूरी दुनिया से जो भी लोग मुझे देख रहे हैं कि आज पाकिस्तान का, या आज अगर मैं बात करूं इस्लाम का इमेज पूरी दुनिया में क्या है और उसका जिम्मेदार कौन है, उसका जिम्मेदार शायद कहीं ना कहीं मैं हूं। हम जैसे मतलब यहाँ पे मुसलमान हैं या वो लोग हैं जो अपने आप को ठेकेदार समझते हैं मजहब का, लेकिन प्रैक्टिकली उनके काम ऐसे नहीं, प्रैक्टिकली वो ऐसा कुछ कर नहीं रहे जिसकी वजह से उनको अच्छा समझा जाए।
एग्जैक्टली।
फ़ाइका जी, एक और चीज मैं जानना चाहूंगा, जैसे Ram Mandir की बात हो रही है और बहुत ज्यादा न्यूज उसके हवाले से आ रही है कि कश्मीर से भी लोग जाएंगे वहां पे बाईस तारीख को इनॉग्रेशन पे, और इस तरीके से क्या कहना चाहेंगी, कश्मीर से भी लोग जा रहे हैं वहां पे?
जरूर जा रहे हैं, even they are very excited. आपने देखा भी होगा जिस हिसाब से उस लड़की ने भजन गाया है, जिस हिसाब से वो उस लड़की का इंथुसियाज्म दिख रहा था, उस हिसाब से तो साफ पता चलता है कि कश्मीर में इवन कभी कभार बाहर भी जाती हूँ तो बहुत सारे लोग एक्साइटेड होते हैं। इवन टोटल मेंटालिटी चेंज हो चुकी है। समटाइम्स मैं भी दंग रह जाती हूँ कि ऐसा ऐसा कैसे, लाइक कश्मीर के लोगों में इतना ज्यादा नॉलेज का पावर, इतना ज्यादा एजुकेशन का पावर बढ़ चुका है कि वो they are ready to accept everything, जो चीज लाजमी है और जो चीज जायज है और जो लोगों की फलाह बहबूद, या फिर ऑब्वियसली किसी का मंदिर कंस्ट्रक्ट हो रहा है, किसी की मस्जिद कंस्ट्रक्ट हो रही है, तो मिलजुल के लोग जो है जाना चाहते हैं, because you know prime minister की भी कई आस्थाएं हैं, प्राइम मिनिस्टर की भी कई इसके पीछे कई एफर्ट्स हैं। आप देख सकते हो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर लगातार कितने कितने सालों से काम कर चुके हैं, कितनी ज्यादा रेवोल्यूशन इंडिया में आई है। It's just because of him only. अब कुछ लोग तो बोलेंगे कि मोदी भक्ति है, अंधभक्ति है या कुछ, but it's not like that. Seriously he is a visionary leader, he is an ideological person जिसकी आइडियोलॉजी टोटल डिफरेंट है कि सच में वो भारत को चेंज करना, सच में वो भारत को रेवोल्यूशनाइज करना चाहते हैं। और जिस तरीके से अब Ram Mandir की इनॉग्रेशन होगी तो यहाँ से कश्मीर में भी लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड है और तैयारी में है कि जब भी उसकी इनॉग्रेशन होगी तो जरूर जाएंगे, देखने जाएंगे, बच्चे, बूढ़े, जवान या फिर हमारे जितने भी लोग यहाँ पे है, बहुत ज्यादा इंथुसियास्टिक है और जाने की तैयारी में इनफैक्ट।
अच्छा, एक बात मैं यहाँ पे जरूर देखने वालों को बताना चाहता हूँ कि कुछ लोग ये कहते हैं या एलिगेशन लगाते हैं कि भाई इंडिया में जो भी हो रहा है आपको उससे क्या मतलब, एज ए पाकिस्तानी आप क्यों उसको डिस्कस करते हो, या पाकिस्तान में खास तौर पे कहा जाता है कि भाई इंडिया के इश्यूज हैं, इंडिया के मैटर हैं, आप क्यों उसके ऊपर बात करते हो, या पाकिस्तान की बात इंडिया में क्यों बताते हो। भाई सबसे पहले तो सोशल मीडिया है, हर एक सोशल मीडिया के ऊपर वो अपना राइट रखता है अपनी ओपिनियन को शेयर करने का, डिस्कस करने का। और सेकेंडली मेरा मेन मकसद ये है कि आज ये देखें सामने इंडिया की लड़की बैठी है और खास तौर पे कश्मीर की लड़की बैठी है, आज उसकी सोच में और हमारी जो यहाँ की लड़कियां हैं उनकी सोच में फर्क देख लें। मैं लड़कियों की नहीं, आज इनकी यूथ में और हमारी यूथ में फर्क देख लें। शायद ये फर्क बताने के लिए ही, ये फर्क समझने और समझाने के लिए ही हम उनके साथ बात करते हैं कि भाई आज अगर वो दुनिया की पांचवी बड़ी इकॉनमी बने हैं, आज से बीस साल पहले हम आए दिन सुनते थे कि भाई आज हिंदू मुस्लिम यहाँ पे ये मसला हो गया, इंडिया में आज ये मसला हो गया, वो मसला हो गया। अब मुझे बताएं रिसेंटली दो साल चार साल जब से मैं देख रहा हूं, मुझे तो ऐसा ऐसा कोई मसला देखने को नहीं मिलता, कोई इस तरीके से न्यूज देखने को नहीं मिलती, और अगर मिलती भी है तो शायद ज्यादातर वो मुसलमानों की तरफ से भी देखने को मिलती है। जैसे वो एक कन्हैया लाल जो एक टेलर थे जिनका गला काट दिया गया, वो किसने काटा ये सबके सामने है। इसके अलावा आफ्ताब नाम का एक लड़का था, उसने जो आ, मतलब ये बहुत सी ऐसी चीजें हमें देखने को मिलती हैं, दोनों साइड से होंगी, हर साइड से होंगी, लेकिन हमें ये देखना है कि इंडिया में अगर यूनिटी आ रही है तो वो कैसे आ रही है। पाकिस्तान 22 करोड़, 24 करोड़, 25 करोड़ की आबादी है, लेकिन आज हम यहाँ पे बलोची बलोच के नाम पे लड़ रहे हैं, इस सिंध के नाम, सिंधियों के नाम पे लड़ रहे हैं, पंजाबियों के नाम पे लड़ रहे हैं, पश्तून के नाम पे लड़ रहे हैं, फिर उससे बात आगे बढ़ती है शिया सुन्नी के नाम पे लड़ रहे हैं, और हिंदू मुस्लिम वाला तो कंसेप्ट खत्म हो चुका है ऑलमोस्ट, क्योंकि हिंदू यहाँ पे एक परसेंट से भी कम रह चुके हैं, तो किसने लड़ना और क्या वो चीजें हैं। लेकिन वहां पे एक अरब चालीस करोड़ के राउंड अबाउट आबादी है, और वो जिस तरीके से एक दूसरे के मजहब को सेलि वो त्यौहार को सेलिब्रेट करते हैं, वो जिस तरीके से एक दूसरे की खुशियों में शामिल होते हैं, गमों में शामिल होते हैं, ये चीजें हमें समझने की, सीखने की जरूरत है। और एक सवाल मैं देखने वालों से, चाहे खास तौर पे पाकिस्तानियों से करना चाहूंगा कि जैशुल अदल, एक सवाल खास तौर पे जो मैं पाकिस्तानियों से करना चाहूंगा या जो लोग भी देख रहे हैं, जैशुल अदल जिसके ऊपर ईरान ने अटैक किया बलोचिस्तान में, उस ऑर्गेनाइजेशन को कौन हेड कर रहा था? वो जो इंसान जिसका नाम है, मतलब जो भी आप मतलब वो देख लें, वो पाकिस्तान से, बलोचिस्तान से बिलोंग करता है। और ये पाकिस्तान के लिए सोचने वाली बात है कि हम अगर ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस को या ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस के जो हेड हैं उनको जगह बना देंगे तो फिर डेफिनेटली सवाल तो उठेंगे, डेफिनेटली उसके ऊपर बातें तो होंगी, और फिर हमारे नेबर के साथ रिलेशन भी उस तरीके से बेहतर नहीं हो पाएंगे।
रन करेंगे।
कुछ टाइम पहले तक हम कहते थे कि जी भाई इंडिया हमारा दुश्मन है, अब हमें शायद ये भी कहना पड़े कि ईरान हमारा दुश्मन है, फिर कुछ टाइम बाद हम कहेंगे अफगानिस्तान दुश्मन है, और अल्लाह ना करे ऐसी सिचुएशन बने कि चाइना भी हमारे से मुंह मोड़ दे, फिर हम ये कहेंगे पूरी दुनिया हमारी दुश्मन है, सिर्फ हम ठीक हैं, बाकी पूरी दुनिया पाकिस्तान को दबाने में, पूरी दुनिया पाकिस्तान को नीचा करने में लगी हुई है, क्योंकि पाकिस्तान एक एटॉमिक पावर है। ये सब चीजें हमें देखने की, सोचने की, समझने की जरूरत है। फाइका जी हमारे साथ मौजूद थी और बहुत शुक्रिया फाइका जी, आपने वक्त दिया और आपने जो बातें की, आपकी सोच को देखकर, आपके विजन को देखकर ऐसा लगता है कि डेफिनेटली कहीं ना कहीं कश्मीर में चेंज आ चुका है और जो इंडिया साइड कश्मीर है वहां पे एजुकेशन के ऊपर वर्क किया जा रहा है, एक दूसरे को एक्सेप्ट किया जा रहा है। और मैं ये चाहूंगा पाकिस्तान के लोग, चाहे पाकिस्तान साइड कश्मीर हो या ओवरऑल पूरा पाकिस्तान हो, इन चीजों को समझे, इन चीजों को देखे, इसमें ही हमारी बेहतरी है।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Sohaib Chaudhary और Faika Javed का ये पूरा डिस्कशन आपको काफ़ी पसंद आया होगा और इसे देख के आपको काफ़ी अच्छा भी लगा होगा, जहाँ पे इन दोनों ने बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और खासकर भव्य Ram Mandir के बारे में। जी हाँ, बस एक दिन रह गया है, यानी कि कुछ घंटे ही रह गए हैं जब हम सबको अपने भगवान राम यानी राम लल्ला जी के दर्शन होने वाले हैं। और दूसरी ओर हमने देखा कि कश्मीर से एक बेटी ने भगवान राम के लिए बहुत ही अच्छा भजन गाया, वो भी अपनी लोकल लैंग्वेज कश्मीरी में। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। इसका पहला पार्ट हम ऑलरेडी चैनल पर डाल चुके हैं, जिसे आप लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दिया था, बहुत सारे मैसेजेस और कमेंट्स आए थे, इसलिए हमने इसका सेकंड पार्ट आपके लिए डाला है। तो अगर आपने वो पार्ट नहीं देखा, आप जाके उसको भी जरूर देखें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो में। पर अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।